Hey guys, welcome back to another video. So भाई आज आपके सामने खड़ी है Kia Sonet facelift और भाई ये जीटी लाइन है और ADAS level-1 इसमें आ चुका है। तो आज इसका detailed review करेंगे, इसके बारे में देखते हैं आपको क्या-क्या फीचर्स वगैरह आपको इसमें ऑफर कर दिए गए हैं। तो फ्रंट से शुरुआत कर लेते हैं। तो फ्रंट में आपको किया का लोगो बोनट पे ही देखने के लिए मिल जाता है। फ्रंट कुछ आपको ऐसा देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे बीच में आपको कैमरा मिल जाता है और ग्रिल आपको इसमें टैक लाइन से अलग मिल जाती है। यहाँ पे यहाँ पर कैम कैमरे की प्लेसमेंट और ये जो ग्रे इंसर्ट से दिया है और ये ग्रे जो है इन्होंने स्ट्रिप दे दिया है इसमें, ये मतलब अलग दे दिए हैं, टैक लाइन से अलग बना दिया है। एयर सर्कुलेशन के लिए जो ग्रिल दी है ये भी आपको थोड़ी चेंज दिखेंगे और स्किड प्लेट भी आपको ग्रे, फॉग लैंप आपको इसमें नीचे देखने के लिए मिल जाता है, इधर आपको यहाँ पर खाली मिल जाता है, blacked out. Inverted L type वही आपको L E Ds, D R Ls और ग्रे रिफ्लेक्टर एल ई डीज़ और इंडिकेटर भी आपको एल ई डीज़ में देखने के लिए मिल जाते हैं। ADAS आपको इसमें मिल जाता है। तो आ, कैमरा आपको यहाँ पे विंडशील्ड पे देखने के लिए, लेन असिस्ट के लिए देखने के लिए मिल जाएगा। बाकी अब इंजन की बात कर लेते हैं इसके, तो इंजन ओपन कर लेते हैं। तो इंजन आपको ये डीजल इंजन खड़ा हुआ है ऑटोमेटिक, तो भाई ये इंजन आपको कुछ डीजल ऐसा देखने के लिए मिलता है। इंसुलेशन यहाँ पर भी अवेलेबल नहीं कराया गया है। साइड प्रोफाइल की बात कर लेते हैं तो साइड प्रोफाइल आपको कुछ ऐसा देखने के लिए मिलेगा। थोड़ा पीछे की तरफ चलते हैं, यहाँ से एंगल ठीक सा नहीं आ रहा। बाकी साइड प्रोफाइल में भी थोड़ा चेंजेस है। एक तो ये क्रोम बीडिंग दे दी है यहाँ पर टैक लाइन से अलग। बाकी साइड प्रोफाइल कुछ ऐसा देखने के लिए मिलता है। डिज़ाइन तो आपको बिल्कुल सेम ही मिलेगा। डिज़ाइन तो देखकर आप यही कहोगे कि सोनेट जा रही है, बराबर से तो कुछ ज़्यादा चेंज है, है नहीं। तो एलोई व्हील्स टायर सेक्शन की बात कर लेते हैं तो एलोई व्हील्स इसमें आपको ऑफर कर दिए गए हैं। टैक लाइन में आपको सभी में आ, मेरे हिसाब से व्हील कैप मिलते हैं। यहाँ पे एलोई व्हील्स ऑफर कर दिए गए हैं, हालांकि टायर साइज सेम है। क्रोम बीडिंग मिल जाती है, ओ आर वी एम्स वही body coloured, turn indicators, door handles body coloured मिल जाते हैं। रिक्वेस्ट सेंसर आपको वही एक साइड मिलेगा। फ्यूल लिड मिल जाता है, पिछले भी आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। रूफ रेल्स आपको इसमें ब्लैकड आउट मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। रियर प्रोफाइल आपकी कुछ ऐसी देखने के लिए मिल जाएगी। रियर से आपको कुछ ऐसा लुक मिलेगा जीटी लाइन का। बात कर लेते हैं ऊपर से, तो ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना और यहाँ पर आपको स्पॉइलर मिल जाता है जो काफ़ी स्पोर्टी बना रहा है इस जीटी लाइन को। और यहाँ पर आई हाई माउंट स्टॉप लैंप, यहाँ पर वाइपर वॉशर आ चुका है और star map, LED connected lights, Kia का लोगो, जीटी लाइन की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है। सभी आपको एलईडी लाइट्स ऑफर कर दी गई हैं। सोनेट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है लिखा हुआ। कैमरे की प्लेसमेंट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है और बम्पर में भी आपको चेंजेस मिल जाते हैं। चार पार्किंग सेंसर के साथ ये जो ब्लैक आउट और स्किड प्लेट और रिफ्लेक्टर, स्किड प्लेट अलग मिल जाती है और ब्लैक जो है इंसर्ट दे दी गई है। और नीचे आपको बैक लाइट भी ऑफर कर दी जाती है सभी वेरिएंट्स में।
बूट ओपन कर लेते हैं तो बूट ओपन में पार्शियल ट्रे सब वूफर इसमें एक्स्ट्रा मिल जाता है, बूट लैंप मिल जाता है यहाँ पे, और सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट आपको सीट्स मिल जाती हैं। स्पेयर व्हील की बात करें तो फिफ्टीन इंच का वही आपको एक इंच कम स्पेयर व्हील देखने के लिए मिल जाता है। स्पेयर व्हील में तो कोई चेंज नहीं है, और आपको व्हील भी वही मिलते हैं सिक्सटीन इंच के। बाकी यूवो कनेक्ट भी देखने के लिए मिल जाता है। अंदर की बात कर लेते हैं तो डोर और इंटीरियर आपको वाइट ब्लैक मिलता है इसमें। एच टी एक्स में टैक लाइन में आपको कैमल मिलता है, यहाँ पे वाइट मिल जाता है। ट्विटर की प्लेसमेंट यहाँ पर, यहाँ पर कोई डिज़ाइन, सिल्वर हैंडल और electrically adjustable O R V Ms control और पावर विंडो, बोस का म्यूजिक सिस्टम इसमें ऑफर कर दिया गया है। एक अम्ब्रेला होल्डर और कुछ स्पेस यहाँ पर दे दिया गया है। वाइट जो ट्रीटमेंट दिया है वो लेदरेट मिल जाता है। सीट्स आपको वाइट ब्लैक में जीटी लाइन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है और इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल आपको सीट्स मिल जाती हैं। हाइट एडजस्टेबल आपको मैनुअली करनी पड़ेगी, बाकी आप इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट्स को कर सकते हैं। अंदर बैठ के बात करते हैं तो अंदर आपको एसी वेंट्स की बात कर लेते हैं पहले, है ना। एसी वेंट्स जो हैं आपको इसमें थोड़े से अलग मिलेंगे, बाकी डिज़ाइन तो बिल्कुल सेम है, थोड़ा कलर में डिफरेंस है। जो एसी वेंट्स है आपके वो यहाँ पर ब्लैक दे दिए गए हैं, सिल्वर फिनिश की जगह ब्लैक फिनिश में, ब्लैक फिनिश में सराउंड इनकी जो है पूरी स्ट्रिप चेंज कर दी गई है। बाकी इंफोटेनमेंट सिस्टम भी आपको विदाउट बटन आपको यहाँ पर फुल्ली टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आपको फुल्ली ही डिजिटल देखने के लिए मिल जाता है। ADAS level-1 introduce हो चुका है तो 360 कैमरा है, लेन असिस्ट वगैरह हैं, जो कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा। बाकी वही आपको drive modes, ventilated modes, automatic AC, wireless charging option आपको जीटी लाइन में अवेलेबल करा दिया गया है, जो कि एक काफ़ी अच्छा फीचर है मेरे हिसाब से। और यहाँ पे वही ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, टू कप होल्डर और दो चार्जिंग पोर्ट। यहाँ पर ये आ, कुछ आर्म रेस्ट में या अंदर कुछ दिया हुआ है, शायद ये स्मार्ट एयर प्यूरीफायर का है वैसे तो मेरे हिसाब से। बाकी I R V M आपको ऑटो डिमिंग मिल जाता है, सनग्लास होल्डर आपको मिल जाता है। ये थोड़ा ग्रेश थीम में दे दिया है, डार्क ग्रेश थीम में। इलेक्ट्रिक सनरूफ मिल जाती है। टैक लाइन में आपको सनशेड भी आपको थोड़े सिल्वर कलर के मिलते हैं मतलब, और यहाँ पे डार्क कलर के मिल रहे हैं। वैनिटी मिरर को ड्राइवर साइड देखने के लिए मिल जाएगा। स्टेयर सॉरी इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको वही फुली टच और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी सिक्सटी कैमरा इसमें अवेलेबल करा दिया हुआ है। यहाँ पे जीटी लाइन देखा हुआ लिखा हुआ मिल जाता है, काफ़ी प्रीमियम लगता है। इधर आपको मीडिया कंट्रोल और इधर आपको ADAS के और क्रूज कंट्रोल के और एम I D controls के बटन्स अवेलेबल करा दिए गए हैं। और लेदर फिनिश में आपको स्टीयरिंग मिल जाता है, पैडल शिफ्टर भी आपको इस वेरिएंट में देखने के लिए मिल जाते हैं।
स्टीयरिंग एडजस्टेबल की बात कर लें तो सिर्फ टिल्ट होता है, टेलीस्कोपिक यहाँ पर यानी कि रीचेबल नहीं होगा, सिर्फ आपको टिल्ट में ही एडजस्ट कर पाएंगे इसको। डी कट आपको स्टीयरिंग मिल जाता है। इधर आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन और ट्रैक्शन कंट्रोल का button, parking sensors, front parking sensors का बटन और आइडल स्टार्ट स्टॉप और लाइट्स एडजस्टेबल का एड, लेवल एडजस्टर मिल जाता है। बोस का आपको म्यूज़िक सिस्टम मिल जाता है जो कि एक काफ़ी प्रीमियम साउंड क्वालिटी देता है। बाकी ऑटोमेटिक आपको गियर लीवर मिल जाता है। उधर ये, ये भी भाई जी टी लाइन खड़ा है, बाकी ये रेड कलर है और जिसकी हम वीडियो बना रहे हैं वो ब्लैक कलर में। लेदर रैप आपको स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। और यहाँ पर रूफ लाइट की बात कर लें तो वो यहाँ पर भी कॉस्ट कटिंग है और रूफ लाइट आपको शायद इसमें तो दे देनी ही चाहिए थी, ये जी टी लाइन है भाई, एलईडी अगर वाइट लाइट दे दे तो काफ़ी प्रीमियम होता। बाकी येलो लाइट आपको इसमें देखने के लिए मिल जाती है। डैशबोर्ड में कहीं भी यहाँ पर भी यूज़ नहीं किया गया है लेदर फिनिश का, सॉफ्ट टच का, सभी आपको हार्ड प्लास्टिक देखने के लिए मिलता है। ये आपको आगे की तरफ मिल जाता है। अब पीछे की तरफ चलेंगे। बाकी भाई इसमें भी थोड़ी बहुत ही कॉस्ट कटिंग तो यार करी ही है। बाकी लेकिन जिसको फीचर रिच कार चाहिए बिल्कुल, मतलब लेवल सॉरी ADAS भी आ चुका है तो level-1, तो अगर ADAS वेडास यूज़ करना है तो जी टी लाइन ही बेस्ट है। बाकी इससे ऊपर एक एक्स लाइन भी आता है, आप उसे भी चूज़ कर सकते हैं अपने लिए अगर आप देखना चाहें तो, उसमें मैट ब्लैक आ जाए। बाकी पीछे की बात करें, डोर वही आपको डुअल थीम में बोस के स्पीकर और सिल्वर में वो कुछ स्पेस कर्टेन्स मिल जाती हैं। सीट्स आपको वाइट ब्लैक में और एडजस्टेबल आपको हेड रेस्ट मिल जाता है। यहाँ पे आपको आर्म रेस्ट मिल जाता है विद टू कप होल्डर्स। और अंदर की तरफ चलते हैं, अंदर बैठ जाते हैं, अंदर देखते हैं। रूफ लाइट वही आपको येलो, यहाँ पर स्मार्ट एयर प्यूरीफायर की वजह से शायद वो दिया हुआ है, अब मेरी समझ में आ गया, हाँ वही है। और two C type ports, AC vents, some space, बाकी सब सेम आपको वही टेक लाइन की तरह मिल जाता है। सीट बेल्ट भी आपको फिक्स ही मिलती हैं इस वाली वेरिएंट में। बाकी भाई ये जी टी लाइन के बारे में था, तो जी टी लाइन और टेक लाइन में जो डिफरेंस है वो ये है कि एक ADAS और थोड़ा मतलब इंटीरियर चेंज है, वाइट ब्लैक में है। बाकी डैशबोर्ड तो वही सेम है, इंफोटेनमेंट सिस्टम स्क्रीन है, डिजिटल आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, बाकी वगैरह वगैरह। मतलब आपको अगर फीचर रिच कार चाहिए तो जी टी लाइन की तरफ आप जा सकते हैं। बाकी एच टी एक्स भी आपकी जो है शायद लिस्ट पूरी कर देगा। बाकी ये था sonet facelift G T line के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम।